रूस और यूक्रेन के बीच तनाव लगातार जारी है। तीन दिनों से रूस यूक्रेन को घेरने में जुटा हुआ है, जिससे दुनिया की टेंशन और बढ़ती जा रही है। तमाम देश रूसी एक्शन की निंदा कर रहे हैं। वहीं इस तकरार के बीच भारत की टेंशन भी बढ़ गई है, क्योंकि हजारों की संख्या में भारत के नागरिक यूक्रेन में फंसे हुए हैं, जिसे लेकर विपक्ष मोदी सरकार की घेराबंदी कर रहा है। वहीं कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi ने भी ट्वीट कर मोदी सरकार पर निशाना साधा है।
रूस और यूक्रेन के बीच जारी तकरार पर क्या है मोदी सरकार का रुख? किसका साथ देगा भारत? क्या यूक्रेन में फंसे भारतीय नागरिकों को वापस ला पाएगी सरकार? ये सवाल इस वक्त हर शख्स के मन में उठ रहे हैं, क्योंकि स्थिति इस कदर खराब हो चुकी है कि लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे हैं। वहीं भारतीय भी मदद की गुहार लगा रहे हैं। लगातार यूक्रेन से छात्र वीडियो जारी कर सरकार से मदद की अपील कर रहे हैं, लेकिन अब तक कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया है, जिसे लेकर विपक्ष सरकार को घेर रहा है। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने ट्वीट कर यूक्रेन से भारतीय छात्रों के जल्द से जल्द बचाव अभियान की मोदी सरकार से अपील की है। Rahul Gandhi ने ट्वीट में लिखा है कि बंकरों में भारतीय छात्रों के दृश्य विचलित करने वाले हैं। कई छात्र पूर्वी यूक्रेन में फंसे हुए हैं, जहां भारी हमले हो रहे हैं। मैं छात्रों के चिंतित परिवार के सदस्यों के साथ खड़ा हूं। मैं भारत सरकार से अपील करता हूं कि तत्काल छात्रों को निकालने की व्यवस्था करें। दरअसल यूक्रेन में इस वक्त करीब बीस हजार से ज्यादा भारतीय छात्र फंसे हुए हैं, जिसमें बड़ी संख्या में छात्रों का आंकड़ा है जो वहां पर पढ़ने गए थे। इस बीच कुछ तस्वीरें भी सामने आई हैं, जहां पर मेडिकल के छात्र बंकरों में छिपने को मजबूर हैं। पहले सरकार की ओर से फ्लाइट के जरिए वतन वापसी कराई जा रही थी, लेकिन अब एयरपोर्ट को बंद कर दिया गया है, जिसकी वजह से लोगों को वापस लाने के मिशन पर ब्रेक लग गया है। मगर अब कहा जा रहा है कि सड़कों के रास्ते सरकार भारतीयों को वापस ला रही है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी पुतिन से फोन पर बातचीत के दौरान ये मुद्दा उठाया था। उन्होंने सरकार को छात्रों को सुरक्षित पहुंचाने का आश्वासन दिया था। ऐसे में देखना होगा मोदी सरकार कैसे छात्रों को यूक्रेन से वापस लाएगी, कैसे उनकी वतन वापसी कराएगी। DB Live की रिपोर्ट।